देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की 150वीं जयंती 2 अक्टूबर 2019 से पूरे देश में सिंगल यूज प्लास्टिक व पॉलीथीन बंद को लेकर अवेयरनेस लाने का फरमान सुनाया है। उसे सख्ती से लागू करने में RATLAM भी जुट गया है।
आलोट को स्वच्छ बनाएगा, बनाएगा। इससे तबीयत बिगड़ती है सबकी, सबकी। गंदगी के साथ तू छोड़ छोड़, छोड़ छोड़। स्वच्छता से नाता तू जोड़ जोड़, जोड़ जोड़। सोनू, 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 ये जो तेरे घर में है कचरा, कचरा। कचरे से है बड़ा खतरा, खतरा। खतरे से बचाएगा डस्टबिन, डस्टबिन। डस्टबिन का ढक्कन है गोल गोल, गोल गोल। स्वच्छता का नारा तू बोल बोल, बोल बोल। सोनू, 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 ये खाता है गुटखा, गुटखा। गुटखे से होता है स्वास्थ्य खराब, खराब। सबका स्वास्थ्य बिगड़ता है सबका, सबका। गंदी आदत को छोड़ छोड़, छोड़ छोड़। स्वच्छता से नाता तू जोड़ जोड़, जोड़ जोड़। सोनू, सोनू।
जिले के आलोक नगर परिषद की पहल पर कन्याशाला की छात्राओं ने जागरूकता रैली निकालकर जग जग नुक्कड़ नाटक कर पॉलीथीन से होने वाले नुकसान बताकर लोगों से उपयोग नहीं करने की अपील की। तो उधर नगर परिषद ने भी पॉलीथीन उपयोग नहीं करने वालों का सम्मान करने का निर्णय लिया।
सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले जब निर्देश दिए थे, उसी समय नगर परिषद में जनवरी 2015 में चार्ज लेने के बाद तत्काल ही हमने प्लास्टिक बैन करने के संबंध में हमने जन जागरूकता अभियान आलोट तहसील में, आलोट नगर में सर्वप्रथम प्रारंभ किया था। हमने लंबे समय तक आलोट नगर में ये प्रयास किया कि किसी भी तरह प्लास्टिक का और सिंगल यूज़ प्लास्टिक का खासकर उपयोग ना हो, ताकि नालियों के जाम होने की जो है समस्या उससे निजात मिले और प्लास्टिक से अन्य जितने भी खतरे हैं उन सब खतरों से हमने लोगों को अवगत करा के जागरूकता अभियान चलाया। हमको इसमें काफ़ी हद तक सफलता भी मिली आलोट नगर में। हमने इसके लिए जन जागरूकता अभियान के लिए रैलियाँ निकाली है, नुक्कड़ नाटक किए हैं, जगह जगह बैनर पोस्टर के माध्यम से इसमें हमने लोगों में जागरूकता फैलाने का काम किया है। अभी जब ये माननीय केंद्रीय जो सरकार है उसके द्वारा वापस ये निर्देश दिया गया कि 2 अक्टूबर से पूरी तरह सिंगल यूज़ प्लास्टिक पे बैन किया जाता है, तब हमने पुनः एक बार उस जन जागरण अभियान को प्रारंभ किया है। एक बड़ी रैली के माध्यम से कल हमने आलोट की कन्याओं ने पूरे नगर में संदेश दिया कि इस प्लास्टिक से होने वाले खतरों के बारे में बताया और यदि इस प्लास्टिक का वापस कोई उपयोग करता पाया जाएगा तो विधिवत जो है जुर्माना और उन पर कार्रवाई की जाएगी।
कार्रवाई किस तरह की की जाएगी, कैसे क्या?
हमने अब तक तो जन जागरण के माध्यम से इस पे ये प्रयास किया है कि जन जागरण के माध्यम से लोगों को ये संदेश दिया जाए कि वे हमें सहयोग करें और कार्रवाई से बचें। यदि उसके पश्चात भी आगामी 2-3 माह में यदि कोई सिंगल यूज़ प्लास्टिक का उपयोग करता पाया गया तो उसको जुर्माना और जब्ती की कार्रवाई हम लोग करेंगे।
शहर में जनता का क्या किस तरीके से सहयोग मिल रहा है?
जनता का बहुत अच्छा सहयोग है और लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया है। हमें छोटे छोटे दुकानदार, जो फ्रूट के ठेले और सब्जी की दुकानदार जैसे छोटे छोटे व्यापारी, उन्होंने भी कहा कि हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक की थैलियाँ अब नहीं बेचेंगे और उन्होंने कपड़े की थैलियों का उपयोग और कागज़ की पन्नियों का उपयोग करना स्टार्ट कर दिया है। हमने ऐसे व्यापारियों को चिन्हित कर कल भी उनका सम्मान किया और हम भविष्य में भी ये हमारी योजना है कि जो भी इस तरह से हमें छोटे दुकानदार, बड़े दुकानदार कपड़े की थैलियों का उपयोग करते मिलेंगे, नगर परिषद की ओर से उनका सम्मान किया जाएगा।